नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Tripti Mittal आपके सामने अपनी एक कविता आखिरी खत पेश करना चाहती हूँ। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। न जाने कल क्या होगा, न जाने कल क्या होगा, वो कह रहे हैं कल ना आज जैसा होगा। जानती हूँ वक्त ने हाथ को थामा है, मेरे अंदर अरमानों का समंदर है, अभी पन्ने पर उतारना होगा। अभी तो कमरे में सामान फैला हुआ है, अभी तो कमरे में सामान फैला हुआ है, कौन सी चीज कहाँ है ये तुम्हें बताना होगा। तुमसे छुपा कर कुछ पैसे रखे थे अलमारी में, पता तो तुम्हें भी था, झूठ मूठ का अब ना छुपाना होगा। अलमारी में बंद डब्बे में, अलमारी में बंद डब्बे में सजाई हैं कितनी यादें, ये खत भी अब उस पिटारे में सजाना होगा। कमरे की दीवार पर हमारी एक तस्वीर सजी है, कमरे की दीवार पर हमारी एक तस्वीर सजी है, ना हटाना उसे कभी, अब वही मेरा आईना होगा। चोटी बनानी भी नहीं सिखाई अभी छुटकी को, कैसे संवारते हैं खुद को ये तुम्हें उसे बताना होगा। मेरे हाथ का खाना बहुत पसंद है उसे, मेरे हाथ का खाना बहुत पसंद है उसे, उसकी पसंद नापसंद से तुम्हें वाकिफ कराना होगा। मेरी आंखों ने देखे थे हजारों सपने, तुम सजाना उसकी आंखों में, ये वादा तुम्हें निभाना होगा। ऐसा भी होगा उदास होगी वो, ऐसा भी होगा उदास होगी वो, लबों से कुछ न बोल पाएगी। वो मेरे सतरंगी दुपट्टा ओढ़ कर उसका दिल बहलाना होगा। जानती हूँ, जानती हूँ बहुत कठिन है, आसाना होगा ये सफर, थाम कर हाथ उसका इस डगर पर तुम्हें उसे चलाना होगा। वो पूछेगी तुमसे सवाल, वो पूछेगी तुमसे सवाल मेरे बारे में अक्सर, हर बार छुपा कर आंसू तुम्हें जवाब उसका बनना होगा। टूट रहा है अंदर कुछ, निशब्द हो रही हूं मैं, टूट रहा है अंदर कुछ, निशब्द हो रही हूं मैं, ये मेरा फसाना अब तुम्हें ही गुनगुनाना होगा। कितनी रातें इन कंधों पर दिल का बोझ उतारा है, कितनी रातें इन कंधों पर दिल का बोझ उतारा है, अब आखिरी बार इन कंधों को ये बोझ उठाना होगा। अब ना गूंजेगी आवाज, मेरी खामोशी भी मुंह फेर जाएगी। अब ना गूंजेगी आवाज, मेरी खामोशी भी मुंह फेर जाएगी। धड़कन को साज बना मेरे गीत लबों पर सजाना होगा। अभी तो तेरे संग चांद निहारना था, अभी तो तेरे संग चांद निहारना था, सुबह से शाम को सजाना था, पर अब जो जिंदगी की शाम हुई है, आखिरी अलविदा कहना होगा। न जाने कल क्या होगा, वो कह रहे हैं कल ना आज जैसा होगा। धन्यवाद।